Good morning student, welcome to our Hindi classes. Previous video में हमने चैप्टर फ़र्स्ट का भाषा वाला पोर्शन किया था, भाषा तथा व्याकरण, उसमें क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट किया था। अब आज हम भाषा तथा व्याकरण का क्वेश्चन नंबर सेकंड करेंगे, तो आप लोग तैयार हो जाइए और पेज नंबर एट निकालिए। उसमें सेकंड क्वेश्चन दिया गया है, विलोम शब्द छांट कर लिखिए। विलोम यानी होता है उल्टा या विपरीत, ठीक है। जैसे कि हम बोलते हैं रात, तो रात का उल्टा क्या हो गया? दिन। वैसे ही हमको इस क्वेश्चन में विलोम शब्द को छांट कर लिखना है। तो इसमें आपको जो विलोम शब्द के विपरीत शब्द ऊपर दिए गए हैं उसी में से हमको ये लिखना है। तो सबसे फर्स्ट आपका दिया है भय। भय यानी होता है डर, तो डर का उल्टा क्या होगा? या निडर होगा या निर्भय, ठीक है ना, निर्भय। तो आपका देखिए पाँचवें नंबर पर लिखा है निर्भय, तो आप यहाँ फिल करिए निर्भय, ठीक है, कर लिया सभी बच्चों ने। अब सेकंड देखिए दुख। दुख का उल्टा क्या होता है? सुख। तो आपको थर्ड नंबर पे दिया गया है सुख, तो यहाँ फिल करिए आप सुख। अब थर्ड नंबर पे दिया गया है आशा। आशा का उल्टा होता है निराशा, तो आपको देखो ऊपर सेकंड नंबर पर लिखा है निराशा, तो आप यहाँ निराशा फिल करिए। अब यहाँ पर आ जाइए, घ नंबर पर दिया है आपको देश प्रेम। तो देश प्रेम का उल्टा क्या होता है? देशद्रोह। तो फ़र्स्ट नंबर पे आपको यहाँ दिया है देशद्रोह, तो वो देखकर फिल करिए देशद्रोह। अब अगला दिया गया है ढा नंबर का आज़ादी। आज़ादी का उल्टा होता है गुलामी, तो आपको यहाँ पर फोर्थ नंबर पर दिया गया है गुलामी, तो आप गुलामी फिल करिए। और आपको चार नंबर पे दिया है अपना। अपना का होता है पराया, तो आप अपना का पराया, ये सिक्स नंबर पे आपको ऊपर दिया गया है पराया, तो ये आप यहाँ पर फिल करिए। ठीक है बच्चों, आप लोग ने फिल कर लिया। अब आपका थर्ड क्वेश्चन है, नीचे दिए गए शब्दों का अपने वाक्यों में प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पे आपको कुछ शब्द दिए गए हैं, तो उसको आपको क्या बनाना है? वाक्य बनाना है उन शब्दों का। तो देखिए, हम मैंने जब कविता पढ़ाई थी तो आपको क्या है, ये शब्द का अर्थ बताया था, तो इसके वाक्य आपको स्वयं बनाना है, ये आपका होमवर्क है। ठीक है, अब हम इसका थर्ड क्वेश्चन करेंगे। इसमें दिया गया है कि नीचे दिए गए शब्दों का सही वर्ण विच्छेद चुनकर टिक लगाइए। ओके? तो हम पहले एक एक शब्द पढ़ेंगे, फिर उसका वर्ण विच्छेद देखेंगे। यानी वर्ण विच्छेद क्या होता है? यानी एक एक शब्द को अलग अलग करना, विच्छेद यानी अलग करना। तो ये अलग अलग मात्रा के हिसाब से उनको किया गया है। अब आपको सही वर्ण विच्छेद क्या है उस पर टिक करना है, ठीक है? तो फ़र्स्ट दिया गया ल और आ की मात्रा और फिर ल और छोटे आ। अब आपको सेकंड नंबर पे दिया गया है ल, आ, फिर ल, आ, फिर ला और ल, प्लस ल। तो आपका सेकंड नंबर का सही है, क्योंकि ल हम जब छोटा ला बोलते हैं तो उसमें थोड़े रुक रहे हैं, तो इसलिए ल और आ की मात्रा और ल और फिर छोटा। तो ये आपका सेकंड नंबर का सही है, तो इस पर आप टिक करिए। अब अब आपका ख नंबर पर दिया गया पिता, तो फ़र्स्ट दिया गया है प, ई, त, आ, यानी और सेकंड दिया गया प, ई, त, अ, और थर्ड प, ई, त, आ। तो आपका फ़र्स्ट नंबर का सही है प, यानी छोटा पा, और फिर उसमें किसकी मात्रा लगी है? ई की, छोटी ई की, और फिर त, और उसमें किसकी मात्रा लगी है? आ की। तो आपका सेकंड नंबर का राइट है, तो आप उस पर टिक करिए। अब देखिए यहाँ पर पेज नंबर नाइन पे आप आ जाइए। तो नाइन पे आपका ग नंबर पे दिया गया है त्वचा, तो लिखा है त व च आ, और यहाँ पे दिया गया त व अ च आ। तो और फिर थर्ड नंबर पे दिया है त अ व च अ। तो आपको सेकंड नंबर का आपका सही है त, पहले आधा ता दिया गया है इसलिए उसमें हलंत लगा गया है, और व और अ यानी छोटा वा के बाद वा खाली वा है, और च और इसमें आ की मात्रा, तो सेकंड नंबर का आपका राइट है, इस पे टिक करिए। अब घ, घ नंबर पर दिया गया है कर्म, तो क र म अ, और सेकंड दिया गया क अ र म अ, और थर्ड दिया गया क र अ म अ। तो इसमें का है क यानी छोटा का, और फिर क्या लिखा अ यानी छोटा का है, और इसके बाद उसमें हम थोड़ा रुक कर विराम करके बोलते हैं, और र यानी आ की, रा की क्या लगी है, रेप लगी है, फिर म और फिर आ यानी छोटा माँ है, तो ये आपका राइट है, तो सेकंड नंबर पे टिक करिए। अब अब दिया है ड, तो भाग्य, भाग्य में क्या दिया, भ अ ग य अ, और सेकंड दिया भ, आ, ग, य, अ। फिर थर्ड दिया है भ, अ, ग, य। तो आपका फ़र्स्ट नंबर का राइट है क्योंकि भ, फिर उसमें क्या है आ की मात्रा और ग, और फिर आधा गा है और फिर य और फिर अ, यानी क्या दिया है या खाली है यानी छूटा आया है, तो इस ये आपका राइट है, तो इस पर टिक करिए। I hope कि सभी बच्चों ने ये कर, सॉल्व कर लिया होगा और अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए हैव अ गुड डे।